तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे सभी एनडीए एस्पिरेंट का इस स्पेशल वीडियो में। और एनडीए एस्पिरेंट मैं पूरा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि रिटर्न भी आप देने जा रहे हैं और SSB का आपको मौका मिलेगा। बट एग्जैक्टली आज ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास है उन सभी candidates के लिए जो अपने अपकमिंग डेट्स पे SSB फेस करने जा रहे हैं, जहाँ पर आपने क्रमशः जुलाई मंथ में बहुत सारी डेट्स आपने ली हैं और अगस्त में ले रखी हैं। और एग्जैक्टली इसमें आप पूरी तरह से फोकस्ड हैं अपनी प्रिपरेशन को बेहतर अंदाज में ले जाने के लिए। बट कहते हैं कि जब हम एनडीए candidates की बात करते हैं तो एनडीए candidates के जहन में सबसे बड़ा प्रश्न है सर, ओवरऑल PIQ का हमारे यहाँ रोल क्या है एग्जैक्टली? आखिर सर इसकी फीलिंग में हमें किन बातों का ध्यान रखना है? क्या सर PIQ ही ओवरऑल चीज़ों को डिसाइड करता है कि इंटरव्यूइंग ऑफिसर के लिए उसका क्या महत्व है, एक साइकोलॉजिस्ट के लिए उसका क्या रोल है, एक जीटी ऑफिसर के लिए उसका क्या रोल है, और बीइंग एनडीए एस्पिरेंट आपसे PIQ में क्या क्या एक्सपेक्टेशन की जाती है और किन बातों का आपको ख्याल रखना है। तो आज का वीडियो बहुत खास है जितने भी एनडीए के SSB देने वाले बच्चे हैं, और ये सेगमेंट बहुत अहम आपके लिए है और इन्हीं को और बेहतर ढंग से समझने के लिए और प्रॉपर क्लैरिटी के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं कैप्टन सर। सर बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you sir.
Sir PIQ को लेकर के बहुत सारे मिथ हैं एंड, uh, बहुत सारे candidates को बहुत लाइटली लेते हैं। इवन सर मैं बताऊं, जब इनका ऑब्वियसली बोर्ड में रिपोर्ट करते हैं तो पहला स्टेज ही यही है कि आपको प्रॉपर PIQ filling करना है। बहुत सारे कैंडिडेट उस समय भी सर मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से वो डेमोरलाइज हो जाते हैं और अक्सर ये बड़ी डांट खाते हैं वहाँ पे कि आपने कोई मिस्टेक नहीं करना है, और इस हड़बड़ाहट में भी बच्चों से बहुत सारी मिस्टेक वहाँ पर सर हो जाती है एग्जैक्टली।
हम्म।
तो आज PIQ के ओवरऑल रोल को सर हम समझना चाहेंगे, स्पेशली आज एनडीए फोकस हम ये कर रहे हैं, इनके लिए क्या इंपॉर्टेंस है सर इसका?
सर देखिए, एनडीए एंट्री देखिए सबसे छोटी एंट्री है, तो एक परिवार में सबसे छोटा सदस्य आने वाला है।
जी। जी।
और जिस, अ, फेज से ये आए हैं, स्कूल पूरा करके आए हैं, 12 साल पढ़ाई करके आए हैं। स्कूल की लाइफ सर एक ऐसी लाइफ होती है जिसमें पढ़ाई के अलावा बहुत कुछ अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। और इस PIQ form में इनकी जितनी व्यक्तिगत जानकारी है ये भरते हैं इसके अंदर परिवार के बारे में, अपने बारे में, अपनी पढ़ाई लिखाई के बारे में। इसके अलावा अगर आप PIQ form को पलट के देखें, second part of PIQ form, उसमें एनसीसी किया या नहीं किया, गेम्स एंड स्पोर्ट्स में कैसे रहे आप, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में क्या रहा, ये सारी जानकारी।
जी। कैसे रहे, जी।
एक्चुअल PIQ form क्या है सर, देखिए अ, दो PIQ form ये भरते हैं, एक साइकोलॉजिस्ट के पास जाता है और एक, अ, इंटरव्यूइंग ऑफिसर के पास जाता है।
जी। इंटरव्यूइंग ऑफिसर के पास।
दोनों ही असेसर इनको असेसमेंट प्रोसेस में लाने से पहले, मतलब साइकोलॉजिस्ट ने इनका डोजियर खोला या फिर इंटरव्यूइंग ऑफिसर ने इनको इंटरव्यू के लिए बुलाया, दोनों असेसर्स ने इंटरव्यूइंग प्रोसेस या असेसमेंट प्रोसेस में लाने से पहले इनके PIQ form को बारीकी से पढ़ा है।
जी। ठीक है।
एक परसोना उन्होंने अपने दिमाग में तैयार किया है, एक खाका इनका तैयार किया अपने दिमाग में, एक चित्र कि ये व्यक्ति कैसा हो सकता है। और 40% जो आपका इंप्रेशन है क्योंकि अभी आप टेस्टिंग प्रोसेस में आएंगे तो अब क्लियरिटी आएगी, लेकिन 40% आपके PIQ form से एक इम्प्रेशन क्लियर कर दिया आपने।
एग्जैक्टली। जी।
तो ये जो PIQ form है इसको बहुत साफ सुथरा भरना चाहिए। पहली चीज़ तो काटे ना, अच्छी हैंडराइटिंग में भरें, और जितना आप जानकारी अच्छी देंगे उतना ही उस असेसर के अंदर आपके प्रति इच्छा जागेगी कि ये कैंडिडेट थोड़ा अच्छा कैंडिडेट है, है ना।
राइट। पोटेंशियल है, एग्जैक्टली। हाँ।
There are two parts, like one is mandatory part, जिसमें देखिए, आ, शुरू से अगर पहले 8 पॉइंट आप देखते हैं तो वो सारे मैंडेटरी हैं, उसमें कुछ ऑप्शनल नहीं है। आपके, आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, आप कहाँ के रहने वाले हैं, ज़्यादा समय कहाँ बिताया, या घर में कौन-कौन है, घर में बोली जाने वाली भाषा कौन सी है आपकी, और उसके बाद आपका एकेडमिक परफॉर्मेंस, टेंथ कहाँ से किया, कितना परसेंटेज था, क्या आउटस्टैंडिंग क्वालिफिकेशन थी आपकी, और बाद में ट्वेल्थ में क्या किया आपने, या ग्रेजुएशन में क्या किया, ये सारी जानकारी देने के बाद फिर अगले जब पेज पलटेंगे आप, हालांकि अब स्लाइड चेंज आ रहा है थोड़ा सा PIQ form में कि इनका जो एकेडमिक रिकॉर्ड है उसको इन डिटेल मांगा जाने लग रहा है, है ना।
पिता नाम, फैमिली। हम्म, हम्म। जी। अब इन डिटेल मांगा जाना है, राइट। जी।
और उसके बाद फिर पलटेंगे जब तो पहली लाइन आती है आपका वजन कितना है, आपकी हाइट कितनी है, बस वहां तक का पार्ट मैंडेटरी है सर।
<laughs> कितने बेड मैंडेटरी है, राइट।
उसके बाद सब ऑप्शनल होने लग गया।
ऑप्शनल होने लगता है।
अच्छा, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं सर, पढ़ने में बहुत अच्छे हैं, 95% नंबर है, लेकिन अब पीछे पलट के देखिए तो PIQ form खाली है, ना कोई एनसीसी है, ना गेम्स स्पोर्ट्स है, ना एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ है, ना हॉबी अच्छी है कोई।
जी। राइट। एक्चुअली जी।
ये हॉबी को भी जैसे आ, खेलते हैं, गेम्स में भी वही लिख रखा है प्लेइंग बैडमिंटन, और हॉबी में भी लिख रखा है प्लेइंग बैडमिंटन। गेम्स नहीं, कुछ और आप कर सकते हैं। एक यंगस्टर लिखता है कि जिम जाना मेरी हॉबी है, हैं, ये तो आप अपनी फिटनेस के लिए कर रहे हैं, तो आप अपनी फिटनेस को हॉबी में नहीं, आप खाली समय में कितने क्रिएटिव रहते हैं वो चीज़ बता
<laughs> जी। एग्जैक्टली, वो ज़रूरी है, वो बहुत ज़रूरी, ये डिफरेंस नहीं कर पाते हैं सर, ये फिटनेस को भी हॉबी में जोड़ने लगते हैं।
नहीं कर पाते हैं, जोड़ लेते हैं,
एग्जैक्टली। ओके, नहीं सर, और हॉबी ऐसी होनी चाहिए जो मुझे लगता है जिसमें कुछ क्रिएटिविटी हो, सोशल रिफॉर्म हो, कुछ डेवलपमेंट हो, कुछ बेहतर इनिशिएटिव्स हों, सोशल चेंजेस कुछ क्रिएट कर रहे हो जिसके माध्यम से आप, तो एक्चुअली ये डिफरेंस नहीं कर पाती है पर्सनल सेटिस्फैक्टरी चीज़ों को हॉबी की कैटेगरी में। जी।
ज़्यादा रख लेते हैं सर। और देखिए दो तरीके की हॉबी होती है, एक है एक्टिव हॉबी, एक है पैसिव हॉबी।
पैसिव है।
अब पैसिव हॉबी क्या है, जैसे सर मेरे को खाली टाइम मिल गया, मैं फिल्म देख रहा हूँ, मैंने 3 घंटे 2.5 घंटे बिता दिए, लेकिन उस 2.5 घंटे में मैंने किसकी मेहनत को एंजॉय किया, किसी दूसरे की मेहनत को एंजॉय कर लिया।
हम्म। जी। राइट। मेहनत को एंजॉय किया। आपने क्या किया?
आप सोचिए एक 17-18 साल का बच्चा खाली समय में अपनी मेहनत को एंजॉय करने के बजाय दूसरे की मेहनत को एंजॉय कर रहा है।
बजाय किसी दूसरे, और वो कहते हैं ये मेरी हॉबी है।
<laughs> ये मेरी हॉबी है, ये पैसिव हॉबी हो गई। एक्टिव हॉबी खुद कुछ करेगा भाई, कुछ नहीं, पेंटिंग बनाएगा, कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीखेगा, कोई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बनाएगा, रिपेयर करेगा, कोई फ्री हैंड स्केच बनाएगा,
एग्जैक्टली। या सोशली आप कहीं एजुकेशन दे रहे हैं, किसी स्लम में पढ़ा रहे हैं, कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स आप ले रहे हैं, कुछ तो करिए।
बिल्कुल कुछ इस तरीके का काम कर सकते हैं आप, ना कि आप बैठ कर के दूसरे का, दूसरे की मेहनत को एंजॉय कर रहे हैं और अपने साथ <laughs> ये मेरी हॉबी है।
जी। और ये मेरी हॉबी, ये मेरी हॉबी है और इससे आप में क्या डेवलपमेंट होना है?
सत्रह अठारह साल का बच्चा तो सर कुछ कमाता भी नहीं होगा, तो पिताजी से पैसा लेके ढाई घंटे अपनी हॉबी कर ली और ढाई घंटे भी बिता दिए।
<laughs> अपनी हॉबी। तो ये ये प्रॉब्लम है सर इनके अंदर। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है सर, जैसे अभी आपने जिक्र किया कि टेन प्लस टू तक एकेडमिक व्यस्तता बहुत है, ये आपका कहना सही है सर, स्कूलिंग टाइम में हमें बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, बट आज के टाइम में सर वो भी काफ़ी हद तक कमज़ोर अब दिखने लगी हैं। बच्चों पे एकेडमिक्स प्रेशर्स काफ़ी ज़्यादा हैं सर, और सर हो भी क्यों ना, जैसे अब हम टी एस एंट्री को ही देख लें सर, टेक्निकली बच्चे अच्छे परसेंटाइल चाह रहे हैं जेई के अंदर सर, एनडीए भी सर यूपीएससी का स्टैंडर्ड इंक्रीज करती जा रही है, जेई लेवल का पेपर अब हो रहा है सर, तो एकेडमिक फोकस की ज़रूरत तो है सर। अगर एट टू टेन आवर्स आप नहीं पढ़ रहे हैं फोकस तरीके से तो आउटपुट तो नहीं आना है। इन सब के दौरान जैसे आपने कहा सेकंड पार्ट जो कि कंपलसरी नहीं है, अब वहाँ की सच्चाई शुरू होती है सर, एक्स्ट्रा करिकुलर के टू। देखिए ये तो है एक्सक्यूज़, मैं भी ये मानता हूँ, ठीक है, मैं इस चीज़ को इनकी तरफ से बोल जरूर रहा हूँ सर कि हाँ ये समस्या है, बट ये सब ब्लडी एक्सक्यूजेज हैं, जिसको जो कुछ करना है सर वो करेगा। एग्जैक्टली ये एक्चुअली कह लीजिए टेक्निकली एक्टिव हॉबी में कम इन्वॉल्व है, इसमें पैसिव में ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए और उसको मान लेते हैं कि वही सही है मेरे लिए और उसी को मेरे को बताना है एग्जैक्टली।
ज़्यादा इन्वॉल्व।
बट क्वेश्चन ये बनता है सर कि क्या बच्चे करें जो इन चीज़ों में, क्योंकि अब देखिए समय कम है, अगले दो महीने में SSB इनके शेड्यूल लग रहे हैं सर, तो अभी एक्टिव हॉबी या कुछ एक्स्ट्रा कैलकुलर में जो चीज़ें अभी तक हैं ही नहीं एक्चुअली इनके लाइफ में सर, उसको कैसे ईमानदारी के साथ ये लाएं उस फेज टू में सर, और कैसे फिल करें उन चीज़ों को?
सर बड़ी समस्या पता है क्या है कि ये बच्चे जो पढ़ते हैं ना, ये पढ़ाई भी दबाव में करते हैं, इनकी इच्छा नहीं है, ये सिर्फ डर की वजह से पढ़ रहे हैं कि ये गलती है कहीं।
हम्म जी एग्जैक्टली पढ़ाई ये ही गलत है। हाँ, बहुत बड़ी गलती है। हम्म,
पढ़ाई हमेशा उत्साह से होती है, अगर आप उत्साह से जीवन जिएंगे तो देखिए आपने कहा आठ घंटे पढ़ना है, मैं कह रहा हूँ कि दिन अगर बारह घंटे भी काम करोगे तो अभी चार घंटे आपके पास बाकी है।
राइट हम्म जी अग्रीड।
सुबह खाली हो तो सुबह जाओगे, नहीं तो शाम को मैदान में जाओगे। जिस यंगस्टर ने प्लेग्राउंड नहीं देखा उसने कुछ नहीं देखा, चाहे जितनी किताबें वो देख ले, ठीक है, वो सर उसका जीवन देखिएगा कि आज वो पढ़ करके परसेंटेज लेकर के कहीं अच्छी जगह जॉब पा लेगा, मगर कुछ दिन बाद वो बीमार रहने लग जाएगा क्योंकि उसने वो जीवन नहीं जिया है, है ना।
जी कुछ नहीं देखा। एग्जैक्टली हम्म एग्जैक्टली नहीं जी है, ये बड़ी गुड़ बात है, बट सर लोगों को समझ नहीं आता है।
समझ नहीं आती ये सर।
हम्म हम्म
देखिए SSB या किसी भी चीज़ को ना सब्जेक्ट बना करके बड़ी बड़ी चीज़ों में भागना चाहते हैं, जिस अपनी लाइफस्टाइल को सुधार लीजिए।
हम्म
आपकी लाइफ में एक यंगस्टर सत्रह अठारह साल का बच्चा सर, उसमें मैं कभी ताज्जुब करता हूँ, इस बच्चे के जीवन में है क्या? अच्छा खाना, अच्छा खेलना, अच्छी पढ़ाई रखना, अच्छे दोस्त बनाना, अच्छी जीवन शैली रखना, बस इतनी सी बुनियादी चीजें हैं, इसमें कहाँ कोई दिक्कत आ रही है।
राइट सर, बिल्कुल। बिल्कुल।
ये सोचते हैं कि हम बहुत बिजी हैं। एक बारहवीं क्लास का बच्चा जब आपसे पूछ कहता है कि sir I am very busy now days, तो मुझे बड़ा ताज्जुब लगता है कि यार ये बिजी है तो आगे कैसा क्या, अभी से ये बिजी हो गया, आगे क्या करेगा ये, है?
जी हम्म हम्म
समय मिलता नहीं है, हमेशा निकाला जाता है।
राइट सर। और वो और उसमें इंट्रोस्पेक्शन की भी ज़रूरत है।
तो आप अपने लिए समय निकालिए।
जैसे अभी हम हॉबी की ही बात कर रहे हैं या इंटरेस्ट की बात कर रहे हैं या एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की बात करें, स्पोर्ट्स या गेम्स की बात कर रहे हैं। भाई देखो, अंदर से आपको तलाशना तो होगा कि एग्जैक्टली आप एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी में करना क्या चाह रहे हैं। आपको ये नहीं पता आपको करना क्या है एग्जैक्टली। हॉबी आपकी क्या है, इंटरेस्ट क्या है, ये किसी का कॉपी नहीं हो सकता। आपको खुद मन से तलाशना होगा कि आखिर ऐसा क्या आप करना चाहते हैं जो बिल्कुल एक्टिव हॉबी की तरह दिखाई दे, ना कि पैसिव हॉबी की तरह।
सर देखिए, बच्चा एक तो जेई की पढ़ाई का प्रेशर, उसको भी बड़ा डर डर के कर रहा है।
हम्म। हम्म।
इनको बोलिए खेलना ज़रूरी है।
हम्म।
अब खेलने के नाम पर ये बैडमिंटन रैकेट उठा लेगा, अकेले का गेम है।
राइट। हाँ हाँ।
तो ये देखो किताबों में अकेला रह गया। जब इसने एक्सपोज किया अपने आप को तो वो भी नहीं कर पाया।
टीम स्पिरिट तो हम्म।
अगर यही बच्चा बास्केटबॉल खेलता, वॉलीबॉल खेलता, टीम में रहता, इसका प्रभाव इसके पढ़ाई पर, इसके मानसिक स्तर पर और इसके आ, मानसिक स्वास्थ्य पर बहुत ज़्यादा पड़ता।
एग्जैक्टली। और आप कॉन्फिडेंटली आंसर भी कर पाते जब आपसे कल कोई क्वेश्चंस होते हैं।
जायज़
तो बिल्कुल ग्रुप गेम्स में इन्वॉल्व होना बहुत ज़रूरी है। और ऑनेस्टली यही सर बताना चाहेंगे, एक फेज आपने कर लिया है रिटर्न का, now this is the second phase. जैसे ईमानदारी वहाँ आपने दिखाई, अब उसी तरह की ईमानदारी यहाँ भी ज़रूरी है।
जायज़ बात है सर,
डेढ़ दो महीने दे दो खुद को। हमने तो 90 डेज प्लान ही सर इसीलिए लाया है। हम्म।
इसलिए लाए हैं सर। और देखिए, अगर आप अपने जीवन के लिए समय अभी इस एज में अगर अपने ट्रांसफॉर्मेशन के लिए आप काम नहीं कर सकते हैं तो फिर कब करेंगे?
कब करेंगे?
ये मौका किसी किसी को मिलता है। आप सोचिए कि कितने लाख बच्चे पेपर देते हैं, उसमें से सात आठ हज़ार आते हैं आगे निकल करके, आप उनमें से एक हैं, मतलब आपके पास काबिलियत बहुत है।
जी। बिल्कुल जी, सही बात है। हम्म।
बस इस काबिलियत को अब थोड़ा सा बेहतर करने की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि वो जो काबिलियत आपने दिखाई है वो किताबों वाली काबिलियत थी, अब व्यक्तित्व वाली काबिलियत दिखानी है आपको।
राइट।
और इसके लिए आपके विचारों के साथ साथ आपका व्यक्तित्व, यानी कि आपके जीवन शैली, आप खाली समय कैसे बिता रहे हैं, दोस्त कैसे बनाते हैं, क्या-क्या जवाबदारियां उठाई हैं आपने अपने जीवन में अभी तक, इन सब चीज़ों पर अगर थोड़ा सा काम कर लिया जाए तो चीज़ें ज़्यादा बेहतर हो जाएंगी।
एग्जैक्टली। एग्जैक्टली। बिल्कुल हो जाएंगे बेहतर सर। और मुझे लगता है बच्चा कि PIQ form एक सर सच्चाई है, और मुझे लगता है जितनी सच्चाई उसमें आप पिरोएं उतना आपके लिए अच्छा है। जैसे आपने कहा पहले पार्ट की बात करें तो कंपलसरी फीलिंग है सर, आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है तो उसमें इतना बड़ा कोई चेंज है नहीं, उसको बस सच्चाई और सफाई के साथ भरना है।
चेंज नहीं।
बट सेकंड पार्ट की जब हम बात करते हैं तो मुझे लगता है उतनी ही सच्चाई की उसमें भी ज़रूरत है।
हाँ, उस, उसमें सच्चाई दिखानी है तो पहले अपने जीवन को बदलना पड़ेगा।
हाँ एग्जैक्टली, हाँ, और वो चीज़ आ जाएगी, अभी भी टाइम है।
<laughs>
अगर अभी से भी इन्वॉल्वमेंट आप दिखाएं, इसके लिए ऐसा नहीं कि आप 20 साल से कोई गेम खेल रहे हैं तभी आप बहादुर हैं। आप 20 दिन में भी अपने को इन्वॉल्व करके उस लेवल पर डेवलप कर सकते हैं।
जी, कम से कम आपके अंदर सीखने की इच्छा है, ये तो अच्छी बात है।
एग्जैक्टली।
ये किताबों में उलझे रहते हैं सर। मैं कहता हूँ कि एक छोटी किताब आप स्टोरी टाइप कुछ खरीद लीजिए, the brave hearts या इस तरीके की कोई किताब पढ़िए।
हाँ, थोड़ा पढ़िए, अच्छा लगेगा।
रात में सोने से पहले अगर चार पेज ये उसके पढ़ लें तो इनके दिमाग में कितने अच्छे विचार आएँगे सर।
राइट सर। कितने विचार आएँगे और यही पॉजिटिविटी की एक्सपेक्टेशन तो पूरे SSB प्रोसेस में है।
है, बिल्कुल है
टेस्ट ही पूरे स्ट्रेस्ड सिचुएशन का है सर।
एक्चुअल सर इन्होंने ना खुद को ओवरबर्डन कर रखा है।
एग्जैक्टली।
एक बारहवीं क्लास का बच्चा सुबह उठता है, मैथ साइंस में लगा रहता है और अक्सर देखिएगा वो सोने जाने से पहले निराश होकर के सोता है।
सुबह से ही।
खुश होकर के सोने वाले बहुत कम बच्चे मैंने देखे हैं।
जी।
वो थकावट होती है उसके जीवन में, वो निराशा होती है, ये क्वेश्चन नहीं आया मुझे, आगे क्या होगा, कितनी रैंक आएगी, ये कैलकुलेशन करके आप सो रहे हैं।
हम्म। <laughs>
अब इसके बाद फिर जो विचार आएँगे आपके सोने के समय अनकॉन्शियसली जो आपके दिमाग में डेवलप हो रहा है वो भी तो निगेटिव ही डेवलप होगा।
वो क्या है? एग्जैक्टली। राइट, नेगेटिव आ रहा है। तो थोड़ा पॉजिटिविटी लाइए, खुश रहिए और मुझे लगता है PIQ form आपकी पूरी पॉजिटिविटी की ही प्रेजेंटेशन है। तो अपने आप को बिल्कुल थोड़ा सा अपना इंट्रोस्पेक्शन करें सर, ये एनालाइज करें कि जो आप उसमें लिखने जा रहे हैं उसके प्रति आप कितने ईमानदार हैं, कितने सच्चे हैं।
पूरा पर्सोना।
और एक अच्छी बात कि हमने 90 डेज प्लान के विषय में जब बात की तो हमारा उद्देश्य भी यही था कि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा हमारे कैंपस में रहे, नए दोस्त बनाए सर, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करे, हंसे खेले, एंजॉय करे, सारे ऑप्शंस ओपन किए हमने। इसका उद्देश्य यही था कि थोड़ा सा उस एकेडमिक बर्डन से ये बाहर आए सर, लाइफ को थोड़ा रिलैक्स करें, एंजॉय करें, चिल करें और बहुत पॉजिटिव नोट के साथ जाएँ और अपनी रियल personality जो असल में है उसको वहाँ प्रेजेंट करें।
बिल्कुल बिल्कुल सर, क्योंकि इन्होंने उसको भी सब्जेक्ट बना लिया।
हाँ सर, <laughs> वो नहीं बनने देना है, उसको हमें उस सेंस में डेवलप करना है जैसे चाहिए। और ऑब्वियसली हमारे कैंपस में प्रोसेस है और ट्रेनिंग का हमने बेसिक मेथोलॉजी भी सर स्टार्टिंग से ही रखी कि असेसमेंट है बच्चा, फीडबैक है और फिर उसका डेवलपमेंट है।
बिल्कुल।
और मुझे लगता है ये तीनों पॉलिसी की जब हम बात करते हैं तो MKC ही सर इनको 90 डेज प्लान में वो प्रोवाइड करता है।
बिल्कुल प्रोवाइड करती है सर।
जी।
और ये इंस्टीट्यूट इन बच्चों को वाकई मतलब जो बच्चे देख रहे हैं अभी, मैं आज जब देख रहा था, जब ये बच्चे आए थे और आज मैं पंद्रह दिन बाद उनको देख रहा हूँ, सोलह दिन बाद, तो सर बहुत बदलाव आ रहा है।
जी। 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 एग्जैक्टली।
रादर मैं आपसे अभी बात भी कर रहा था कि सर उस बच्चे में मैं बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन देख रहा हूँ।
जी। ट्रांसफॉर्मेशन है, ये ये बड़ी खुशी का विषय है सर।
ये हाँ, अंदर से भी खुशी होती है सर, सिखाने का मन करता है कि इस बच्चे के साथ अब कुछ मेहनत की जा सकती है।
जी, मन करता है कि हाँ ग्रो कर रहा है। एग्जैक्टली।
अजय जब आप हर चीज़ को सब्जेक्ट बना लोगे आप खुश नहीं रह सकते हो।
एग्जैक्टली।
खुश रहने में सर कौन सी टेक्निक लगती है, मुझे ये नहीं समझ आया कौन सा सिलेबस है।
कोई टेक्निक नहीं है, कोई टेक्निक नहीं है, बस इन्हें थोड़ा सा मेंटली फ्री होना पड़ेगा और ये समझना होगा कि चीज़ों को प्रेशर लेके नहीं, चीज़ों को रिलैक्स होके एंजॉय करके भी बेहतर किया जा सकता है।
The moment they will start learning how to convert their pressure into pleasure, how to convert their stress into interest, अगर ये चीज़ इनको समझ में आ जाए तो मैं कहता हूँ कि एनडीए से अच्छी एंट्री, एनडीए से आसान एंट्री, SSB से आसान एग्जामिनिंग या टेस्टिंग प्रोसेस, कुछ नहीं लगेगा इन्हें, ये एंजॉय करेंगे उसको।
Right sir, interest, सही बात है, सही बात है। कोई सब्जेक्ट का टेस्ट नहीं है सर, कौन सा मैथ का साइंटिस्ट बनना है, फिजिक्स का और केमिस्ट्री का, एक सिंपल personality ही तो जज की जा रही है और बस उसको सच्चाई के साथ रखना है।
जायज़ बात है, जायज़ बात।
तो PIQ का ये डिस्कशन था, हमारा सर का डिस्कशन बढ़ता ही जाएगा और बेहतर ढंग से PIQ को समझने के लिए और बेहतर अपने आप को डेवलप करने को। इस बार श्योर शॉर्ट रिकमेंडेशन के लिए बिल्कुल जुड़िए हमारे स्पेशल बैचेस का, जो भी टाइम आपके पास है, 45 डेज है, 60 डेज है, 90 डेज है, 30 डेज है, whatever time you have, please come to us, will really work hard on you. And obviously अगर एनडीए आपने रिटर्न निकाला है तो SSB कमिटमेंट के साथ हम आपके क्वालिफाई कराएँगे। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।